Hi friends, welcome back to Photo Pathshala. और दोस्तों आज का जो ये चैप्टर है it is about phone photography. और फ़ोन से हम लोग किस तरह से एक perfume की bottle का एक प्रॉपर अच्छा सा प्रोडक्ट शॉट ले सकते हैं, आज के चैप्टर में वही देखेंगे। और सेकेंडली जो lighting मैं यूज़ करने जा रहा हूँ, it will not have any kind of professional lighting used. और जो lighting अपना यूज़ होगा एक एल ई डी बल्ब होगा जो कि फिफ्टीन वाट्स का एल ई डी बल्ब है। सेकेंडली हम लोग एक अपना रिफ्लेक्टर क्रिएट करेंगे जो पेपर और सिल्वर फॉइल से होगा। एंड then diffusion के लिए हम लोग एक ट्रेसिंग पेपर यूज़ करेंगे। All of this will not cost a lot और बहुत ही सस्ते में हम लोगों को एक काफ़ी अच्छे शॉट्स मिलने वाले हैं। So let us begin. दोस्तों ये शॉट शुरू करने से पहले हम लोगों को एक रिफ्लेक्टर बनाना पड़ेगा। ये आप रिफ्लेक्टर देख सकते हो और ये तो मेटल का, एल्युमिनियम का रिफ्लेक्टर है। हम लोग सिमिलर एक पेपर से बनाएंगे। आउटर हम लोग ब्लैक पेपर ले लेंगे और इनसाइड के लिए हम लोग सिल्वर फॉइल ले सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले ये रिफ्लेक्टर बनाते हैं। दोस्तों ये अपना ब्लैक पेपर आ गया और मैं इसको कट करने जा रहा हूँ क्योंकि अपना रिफ्लेक्टर कुछ ऐसे बनेगा। सो एक रफ साइज़ ले लेते हैं और इसको काट लेते हैं। इतना I think ठीक है। Let's cut this. तो ये कुछ इस तरह से अपना रिफ्लेक्टर बन गया और इसको मैं टेप कर देता हूँ। अब जो भी एक्स्ट्रा एरिया है उसको हम लोग कट कर सकते हैं इस एंड से, और यहाँ से भी मैं स्ट्रेट कर देता हूँ इसको। सो this is it. ये अपना रिफ्लेक्टर तैयार है और इसके अंदर हम लोग सिल्वर फॉइल लगा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप सिल्वर फॉइल नहीं यूज़ करना चाहते या आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह वाइट पेपर यूज़ कर सकते हैं। आइडिया ये है कि अगर हम लोग सीधे ये ब्लैक लगा दें तो ब्लैक से क्या होगा, जो अपना लाइट है वो लाइट का लॉस हो जाएगा, लाइट कम हो जाएगी। और सिल्वर फॉइल लगाने से या वाइट पेपर लगाने से जो लाइट है वो हर तरफ रिफ्लेक्ट करेगी। इस रिफ्लेक्टर को मैं इस बल्ब में लगाने जा रहा हूँ। ये वाला फिफ्टीन वाट्स का एल ई डी बल्ब है। सो, दोस्तों ये आप आप देख सकते हो मेरा बल्ब रेडी है अपना रिफ्लेक्टर के साथ। आप स्टार्ट करते हैं हम लोग शूट करना। दोस्तों ये रिफ्लेक्टर का फ़ायदा ये है कि क्योंकि इसके हर तरफ अपना ब्लैक आ गया तो जो लाइट जो हर तरफ स्पिल होके हर तरफ जाती है वो रुक जाएगा और अपना लाइट को एक डायरेक्शन मिल जाएगा। और सिल्वर फॉइल का आप समझ ही गए हैं कि वो लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा, सो that अपना जो लाइट का लॉस है वो ना हो।
ओके, दोस्तों, ये आ गया अपना लैम्प और रिफ्लेक्टर। Then उसके आगे अपना यहाँ पे perfume है जो मैं शूट करने जा रहा हूँ। एंड then आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा फ़ोन है जिस फ़ोन को मैं आ, जिस फ़ोन से मैं शूट करने जा रहा हूँ। दोस्तों ये लाइट जो है इसको डिफ्यूज़ करना पड़ेगा। फर्स्ट शॉट हम लोग बिना डिफ्यूज़ करे लेके देखते हैं, सो that हम लोगों को डिफरेंस पता चल जाए क्या डिफरेंस आ रहा है। perfume आ गया। जो बॉटम है ये है एक ब्लैक कलर की एक्रेलिक शीट और इस शीट को दोस्तों मैं रिफ्लेक्शन के लिए यूज़ कर रहा हूँ सो that perfume का अपना रिफ्लेक्शन आ जाए। दोस्तों अब जो ये सेटिंग है, मेरा लैम्प है बिल्कुल स्ट्रेट लाइन पे, मेरा perfume की bottle है एंड एग्जैक्टली स्ट्रेट लाइन पे आ, मेरा फ़ोन है। सो ये तीनों जो चीज़ें हैं बिल्कुल एक एग्जैक्ट लाइन में आ रहे हैं। Let's take a shot. दोस्तों शॉट बहुत ही एवरेज, बिलो एवरेज आ रहा है because आ, एक तो जो इसका बैकग्राउंड है, जो लाइट है वो पूरा लाइट दिख रहा है। Let's do one thing, इसको हम लोग कुछ डिफ्यूज़ करते हैं। Let's try something different diffusion के लिए। आप diffusion के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, एक ये पॉली बैग है, यूज्ड पॉलीथीन जो बैग आता है उसको लगा के देखते हैं और देखते हैं कैसा अपना शॉट आ रहा है। दोस्तों ये मुझे नहीं पता इसका रिज़ल्ट कैसे आना है। आ, ये एक तरह से डिफ्यूज़ हो रही है lights, but I don't know कैसा रिफ्लेक्ट आएगा, कैसा अपना शॉट आएगा। सेकेंडली आप मैं ये करने जा रहा हूँ कि जो बाकी लाइट्स हैं वो लाइट्स को ऑफ कर रहा हूँ सो that इसी लाइट से अपनी फ़ोटो आए और बाकी जो सारा कुछ इधर उधर से लाइट्स हैं, एम्बियंट लाइट है, उसको मैं स्विच ऑफ करने जा रहा हूँ। दोस्तों मैं फ़ोन को बिल्कुल ऑटो मोड में यूज़ कर रहा हूँ। इस स्लाइडर से मैं एक्सपोजर को थोड़ा सा कम कर देता हूँ। Okay, let's take a shot. Okay दोस्तों, the idea of this polythene is not working. हालांकि ये डिफ्यूज़ कर रहा है बट शॉट इतना अच्छा नहीं आ रहा अपना। दोस्तों ये जो डिफ्यूजन है उसके लिए मैं अब एक ट्रेसिंग पेपर यूज़ करने जा रहा हूँ। ना अब ट्रेसिंग पेपर अपना लाइट और सब्जेक्ट के बीच में आ गया। I think tracing paper जो है काफ़ी क्लोज है लाइट के, सो मे बी मुझे लाइट थोड़ा पीछे करना पड़ेगा, but let's take a shot and see. Okay, shot मुझे अब थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है दोस्तों। अब मैं ये जो लाइट है इसको मैं पीछे मूव करने जा रहा हूँ। देखिए लाइट पीछे मूव होते ही जो अपना डिफ्यूजन था वो इंक्रीज़ हो गया है।
दोस्तों ये जो फ्लिकर आप देख रहे हैं जो camera में आ रहा है, वो I think ये जो एलईडी बल्ब होते हैं उनकी वजह से आता है। अगर आपका शटर स्पीड कुछ लिमिट से ज़्यादा हो जाए, जो एलईडी फ्लिकर करता है उससे ज़्यादा हो जाए, then ये अपना camera में फ्लिकर करने लगता है। सो let's see, हम लोग इसमें शटर स्पीड कम करके देखते हैं एंड then ये फ्लिकर आ रहा है कि नहीं। Most probably it is because of the shutter speed. कि I will go to manual mode. See now अपना शटर स्पीड थ्री फिफ्टी आ रहा है। Let's reduce this. सी अभी फ्लिकर अपना चला गया। वन ट्वेंटी फाइव पे हल्का सा फ्लिकर स्टार्ट हो रहा है, विच I think अपना शॉट पे नहीं आना चाहिए, स्टिल में नहीं आएगा वो। I think this looks okay. दोस्तों शॉट अपना धीरे धीरे इम्प्रूव हो रहा है because अभी अपना जो लाइट है वो थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। Let's take this light back so that हम लोग जो अपना लिमिट है शटर स्पीड का उसको थोड़ा ध्यान में रखते हुए शॉट लें। I'm still not really you know happy about the background, but the bottle is uh, looking now very nice. Background जो आ रहा है I think थोड़ा ज़्यादा हो रहा है अभी। uh, maybe एक और diffusion use कर सकते हैं हम लोग। Let's try to use this uh, tissue paper, but I'll not put this tissue paper here. यहाँ पे bottle में नहीं रखूँगा, I'll put it on the light. Now I think अपना जो tissue paper है उसकी वजह से लाइट रिड्यूस हो गया है। And now let's take a shot. I think the light is looking nice now. Diffusion बहुत अच्छा लग रहा है, बट ये जो है अपना bottle वो नहीं अच्छा लग रहा अब। ओके, now मैंने camera को थोड़ा सा नीचे कर दिया है and now the shot is nice. What we can do is नीचे का जो एरिया जो एक्स्ट्रा आ रहा है उसको हम लोगों को क्रॉप करना पड़ेगा। आइए दोस्तों इसके पीछे देखते हैं हम लोग कैसे लगा हुआ है अपना। कुछ इस तरह से है, I think visible नहीं है। Let's now you can see उस लाइट के ऊपर जस्ट मैंने एक टिश्यू पेपर रख दिया है एंड उससे diffusion हो रहा है अपना। मैं ये कटआउट लगाने जा रहा हूँ। I think This will change the shot. I'll not put it here, मैं इसको पीछे की तरफ लगाऊंगा। और because जब ये लगता है तो I think जो इसका एक्सपोजर है वो हम लोगों को चेंज करना पड़ेगा। दोस्तों अभी जो मैंने कार्ड रखा है ये diffusion पैनल से बिल्कुल टच होके है और जैसे जैसे मैं इसको पीछे ले जाता हूँ आप देख सकते हो इसका इफेक्ट कैसे आ रहा है। ये जो लाइट है, ये जो शेडोज़ आ रही हैं, इसकी वजह से वो ब्लर होते जा रहा है। Let's use it something like this. और मुझे camera का एक्सपोजर थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा because जो अपना लाइट है वो रिड्यूस हो रहा है। One by fifty should be fine. Yeah, this looks good. दोस्तों अब मैं mobile फ़ोन को रोटेट करके लैंडस्केप में कुछ शॉट लेने जा रहा हूँ and let's take a shot. Now let's go back और फिर से हम लोग ये वाला अपना कटआउट लगा के देखते हैं। या लाइक this, थोड़ा पीछे रख लेते हैं। This looks nice. आप ये डिफरेंट पोजीशन इसके ट्राई कर सकते हो and something definitely will work nice. तो दोस्तों कुछ इस तरह से अपना सेटअप था। आ, सबसे पीछे ये लाइट थी जिसके ऊपर मैंने एक टिश्यू पेपर रख दिया था, फिर उसके आगे मैंने एक ट्रेसिंग पेपर से diffusion कर दिया था एंड that's it. और शॉट्स आपने देख ही लिए हैं, they look really interesting. So दोस्तों that's it. इसके साथ ही अपना ये चैप्टर ख़त्म होता है। बट if you see इस चैप्टर में हम लोगों ने जो भी चीज़ें यूज़ की everything was you know D I Y. इतना सस्ता पड़ा, एक बल्ब की ही कॉस्ट थी I think सौ दो सौ रुपये बल्ब की कॉस्ट होगी एंड that to bulb आप बाद में भी यूज़ कर सकते हो। तो जो कॉस्ट थी बिल्कुल भी नहीं थी, जो आ, आपका इन्वेस्टमेंट था इसमें ज़ीरो इन्वेस्टमेंट कह सकते हैं। The only investment you made in this chapter was your hard work. So दोस्तों बाकी सारी चीज़ें जो हैं धीरे धीरे अपने आप सेट हो जाती हैं। Basic thing is you need to invest in yourself. आपको अपने आप में इन्वेस्ट करना है, आपको मेहनत करनी है, अपने हार्ड वर्क के बेसिस पे आपको काम करना है एंड then जो बाकी सारी चीज़ें हैं धीरे धीरे अपने आप वो सेट हो जाती हैं। So it is your hard work that is going to pay you off. So with that I am signing off. दोस्तों Instagram पे मैं photo pathshala नाम से हूँ और photo pathshala नाम से ही Facebook का एक पेज भी है। Please do join me there. Thank you so much.